तो जब भी आप अपने घर से बाहर निकलें, आप किसी के घर जाएं या किसी की दुकान पे जाएं या आप किसी भी अनजान व्यक्ति से मिलें, तो सबसे पहले तो आपको अपना इंट्रोडक्शन दे देना है कि भैया नमस्ते, मेरा नाम Avdhesh Upadhyay, मैं life insurance corporation of India में काम करता हूं और अभी मैं एक छोटा सा सर्वे कर रहा हूं लोगों के घर को सुरक्षित करने के लिए, जिसके लिए मुझे अभी आपका सिर्फ दो मिनट का समय चाहिए। तो क्या भैया मैं अभी आपसे दो मिनट बात कर सकता हूँ? अब दोस्तों, जब किसी व्यक्ति से आप इस तरह से बातें करोगे और उससे आप समय मांगोगे दो मिनट का, तो जो ज़्यादातर लोग होंगे वो आपको बहुत ही आसानी से अपॉइंटमेंट दे देंगे, यानी दो मिनट का समय आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो वो व्यक्ति जब आपसे कहे कि हाँ कहो आप क्या कहना चाहते हैं, तो आपको उस व्यक्ति से कहना है भैया जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं घर को सुरक्षित करने के लिए एक छोटा सा सर्वे कर रहा हूँ, तो भैया सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपके घर का जो खर्चा है वो महीने का कितना है, यानी कितने रुपए आपको अपने घर के खर्चे को मैनेज करने में हर महीने लगते हैं। अब दोस्तों, जब आप किसी व्यक्ति से ये सवाल पूछोगे तो वो आपको एक अमाउंट बताएगा और ज़्यादातर जो लोग होंगे वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा ही अमाउंट बताएंगे। कोई व्यक्ति आपसे कहेगा कि मेरे घर के जो खर्चे हैं वो बीस हज़ार रुपये महीने का मुझे लगता ही लगता है, कोई कहेगा कि मेरे घर के जो खर्चे हैं उन्हें मैनेज करने के लिए दस हज़ार लगता है, तो कोई व्यक्ति कहेगा पंद्रह हज़ार लगता है, हो सकता है कोई व्यक्ति कहे कि पचास हज़ार रुपये लगता है। तो देखा जाए तो कोई भी व्यक्ति कुछ भी अमाउंट बताए आपको उसे सुन लेना है और उसके बाद आपको उस व्यक्ति से अगला सवाल पूछना है, भैया देखा जाए तो आपके जो ये घर के खर्चे हैं, जो भी आपका घर का किराया है या जो भी आपके मेडिकल वगैरह के खर्चे लगते होंगे, बच्चे की स्कूल की फ़ीस लगती होगी और जो भी आपके घर के खाने पीने के खर्चे होते होंगे, या इसके अलावा कभी आप घूमने फिरने जाते हो, यानी आपके घर के छोटे से छोटे और बड़े से बड़े जितने भी खर्चे हैं वो आपकी इनकम से ही पूरे होते हैं। क्या भैया मैं आपसे सही कह रहा हूँ? अब दोस्तों वो व्यक्ति आपको हाँ कहेगा, वो यही बोलेगा कि हाँ मैं जो भी पैसा कमाता हूँ उसी से ये सारे खर्चे मैनेज होते हैं। उसके बाद आपको उस व्यक्ति से कहना है तो भैया देखा जाए तो ये जो आपके घर के खर्चे हैं ये पूरी तरह आपकी इनकम के ऊपर डिपेंड है। तो भैया मैं आपसे जानना चाहूँगा, यदि आपकी जो ये इनकम है कभी बंद हो जाती है या बहुत कम हो जाती है तो उस कंडीशन में जो है आपके घर के खर्चे हैं क्या ये कंटिन्यू चलेंगे या ये भी कम हो जाएंगे? अब वो व्यक्ति आपसे कहेगा कि मेरे जो घर के खर्चे हैं वो थोड़ा ना कम होंगे, वो तो लगेंगे ही लगेंगे। मेरे जो खाने पीने के खर्चे हैं या घूमने फिरने के खर्चे हैं, यानी घर के जो भी छोटे बड़े खर्चे हैं वो तो पैसा लगेगा ही लगेगा। यदि मुझे इनकम कम मिलेगी तो हो सकता है मैं खर्चे थोड़े कम करूं, लेकिन ज़्यादातर कंडीशन में मैं कितना भी कम करूं ज़्यादा अमाउंट कम नहीं कर सकता। तो दोस्तों जब वो व्यक्ति आपको इस तरह से जवाब देता है तो इसके बाद आपको उस व्यक्ति से कहना है तो भैया मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि आज जो आप इनकम कमाते हो उससे ही आपके घर के जो खर्चे हैं वो अच्छी तरह से मैनेज होते हैं। लेकिन भैया दो पल के लिए आप सोच के देखो, यदि आज आपके साथ कुछ अनहोनी हो जाती है, भगवान ना करे, लेकिन यदि आपके जीवन का अंत हो जाता है तो उस कंडीशन में जो ये पैसा आप आपकी फैमिली को कमा कर देते थे, जिससे कि आपके सारे खर्चे घर के मैनेज होते थे, ये पैसा कहाँ से आएगा? और भैया यदि ये पैसा आपकी फैमिली को हर महीने नहीं मिल पाएगा तो आपके फैमिली को घर चलाने में कितनी तकलीफों का सामना करना पड़ेगा, कितनी मुसीबत होगी उन्हें, कभी इसके बारे में सोचा है आपने?
और भैया आप इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि भगवान ना करे लेकिन जो अनहोनी है वो कभी भी किसी भी व्यक्ति के साथ घट सकती है। तो यदि आपके साथ कुछ हो जाता है तो उस कंडीशन में क्या आपने कुछ ऐसा इंतजाम करके रखा है कि आपके परिवार को जो आप ये इनकम कमा कर देते थे जिससे आपके घर के खर्चे मैनेज होते थे, ये पैसा कंटिन्यू आपकी फैमिली को मिलता रहे? अब दोस्तों जब ये सवाल आप किसी व्यक्ति से पूछोगे तो जो ज़्यादातर लोग होंगे वो आपको यही कहेंगे, नहीं ऐसी कोई प्लानिंग तो नहीं करी है, हाँ कुछ चीज़ें कर रखी हैं जिसकी वजह से इतना पैसा मिल जाएगा। लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ दोस्तों, जो व्यक्ति आपको अमाउंट बताएगा वो बहुत कम बताएगा, यानी जितने पैसों की आवश्यकता उसकी फैमिली को हर महीने होगी उतना पैसा उन्हें नहीं मिल पाएगा। तो इसके बाद दोस्तों आपको उस व्यक्ति से कहना है, भैया मेरे पास एक बहुत शानदार प्लान है, जिस प्लान को यदि आज आप ले लेते हैं तो भगवान ना करे लेकिन यदि कभी आपके जीवन का अंत हो जाता है तो उस कंडीशन में भी आपकी फैमिली को हर महीने उतना पैसा मिलता रहेगा जितना कि आप कमा कर लाकर देते थे, जिससे कि आपकी फैमिली सारे खर्चों को अच्छे से मैनेज कर पाती थी। तो भैया क्या आप उस प्लान को जान करके अपने घर को सुरक्षित करना चाहेंगे? अब दोस्तों जब इस तरह से बातें आप किसी व्यक्ति के साथ करोगे तो वो व्यक्ति आपको यही कहेगा, हाँ कौन सा प्लान है, कैसा प्लान है, बताओ मुझे, समझाओ मुझे। अब जब वो व्यक्ति आपसे कहे कि हाँ प्लान बताओ, तो आपको वहीं पर अपना प्लान नहीं बताना है। आपको उस व्यक्ति से कहना है, भैया ये जो समय है मेरा अपॉइंटमेंट लेने का है, यानी अभी मैं आपके पास सिर्फ अपॉइंटमेंट लेने ही आया हूँ। हाँ मीटिंग में जब मैं आपके पास आऊँगा उस समय मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताऊँगा, और भैया कौन सा प्लान है, कैसा प्लान है और इसके क्या क्या बेनिफिट आपको मिलेंगे, वह क्या बेनिफिट आपकी फैमिली को मिलेंगे, ये सारी चीज़ें जानने और समझने के लिए आपको 20 मिनट का समय देना होगा। और भैया ये 20 मिनट का समय आपको अभी नहीं देना है, क्योंकि भैया अभी मैं आपके पास सिर्फ अपॉइंटमेंट लेने के लिए ही आया हूँ। तो बताइए भैया मैं आपसे कल मिलूँ या परसों? अब दोस्तों व्यक्ति आपसे कहेगा कि ठीक है आप कल मिलो। तो इसके बाद आप उस व्यक्ति से समय मांग लीजिए कि भैया कल किस समय आपसे मिलना सही रहेगा, सुबह 9 से 12 के बीच में या शाम को 4 से 8 के बीच में। और जब आप इस तरह से उससे समय पूछोगे तो जो भी समय उसके पास होगा वो आपको दे देगा। तो वो व्यक्ति आपसे कहेगा कि हाँ ठीक है आप सुबह 9 बजे मिलो या 10 बजे मिलो, आप कल सुबह मिल सकते हो। तो इसके बाद आपको उस व्यक्ति ने जो भी दिन बताया हुआ, जो भी समय बताया वो आप अपनी डायरी में लिख लीजिए। और उस व्यक्ति ने आपको अपना कीमती 2 मिनट का समय दिया, आपकी बातें ध्यान से सुनी, इसके लिए उसे आप thank you कहिए और आगे निकल जाइए। और वापस से आप जिस घर जाना चाहते हैं, जिस दुकान पर जाना चाहते हैं, यानी आप किसी भी अनजान व्यक्ति से मिलना चाहते हैं, उसके पास आप जाइए और इसी तरह से बात कीजिए और अपनी मीटिंग के लिए अपॉइंटमेंट फिक्स कीजिए। और जब आप मीटिंग में जाएंगे तो वहाँ पर जो आपको इंश्योरेंस प्लान बताना वो इसी तरह से बताना है कि भगवान ना करे यदि उसके साथ कल को कोई घटना घट जाए, वो इस दुनिया में नहीं रहता है, तो उसकी फैमिली को इतना क्लेम मिल जाए जो यदि उसकी फैमिली बैंक में रखे तो जो उसका ब्याज मिले वो ब्याज उतना हो जितना कि वो व्यक्ति हर महीने अपनी फैमिली को पैसा कमा कर देता था। और दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि यदि आप उस व्यक्ति को अच्छे से इंश्योरेंस प्लान बता पाएंगे उसके घर के खर्चों को सुरक्षित करने के हिसाब से, तो वो बहुत ही आसानी से अपने घर को सुरक्षित करने के लिए आपसे इंश्योरेंस पॉलिसी खरीद लेगा। यदि आप किसी को रिटायरमेंट प्लान बेचना चाहते हैं तो सबसे अच्छा तो यह रहेगा कि आप उस व्यक्ति को रिटायरमेंट के लिए अवेयर कर दो। और यदि आप उसे रिटायरमेंट के लिए बहुत ही अच्छे से अवेयर करते हैं और यदि उसके मन से आता है कि नहीं रिटायरमेंट के लिए मुझे पैसा बचाना ही बचाना है, तो आपका जो रिटायरमेंट प्लान है यानी जो आपकी इंश्योरेंस पॉलिसी है बहुत ही आसानी से बिक जाएगी।
तो यदि आप किसी व्यक्ति को रिटायरमेंट के लिए अवेयर करना चाहते हैं तो आप बातों ही बातों में उस व्यक्ति से कह सकते हैं, भैया रिटायरमेंट के समय में बहुत सारे विकल्प होते हैं एक व्यक्ति के पास। तो देखा जाए तो कौन कौन से विकल्प होते हैं? तो पहला विकल्प तो ये होता है कि एक व्यक्ति अपने रिटायरमेंट में यानी बुढ़ापे में भी काम करके, कड़ी मेहनत करके खूब पैसा कमा सकता है और अपने बुढ़ापे में अच्छे से जी सकता है। और भैया आपने आज भी अपने आसपास ऐसे बहुत सारे लोग देखे होंगे जिनकी उम्र पचास साठ साल की होगी और उन्हें मजबूरी में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ काम करना पड़ता है। यदि आप चौक चौराहे पे चले जाओगे तो वहाँ पर आपको बहुत सारे मजदूर दिख जाएंगे जिनकी पचास से साठ साल की उम्र होगी, क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है और उन्हें अपने खर्चों को मैनेज करने के लिए पैसों की आवश्यकता है, इसलिए उन्हें इस उम्र में भी काम करना पड़ता है। और देखा जाए तो उन्हें काम करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन मजबूरी में करना ही पड़ता है, क्योंकि काम नहीं करेंगे तो पैसा कहाँ से आएगा। तो यदि देखा जाए तो रिटायरमेंट में यदि कोई व्यक्ति चाहे तो कड़ी मेहनत करके भी अपना गुजारा कर सकता है। और जो दूसरा विकल्प है वो ये है कि आप ट्रस्ट वगैरह यानी चैरिटी वगैरह पे भी अपना आगे का जो जीवन है, रिटायरमेंट यानी बुढ़ापा, उसे बहुत ही अच्छे से बिता सकते हैं। और भैया यदि आज भी देखा जाए तो ऐसे बहुत सारे ट्रस्ट व चैरिटी हैं जो बेसहारा लोगों के बहुत अच्छे से ध्यान रखते हैं, जो भी बूढ़े हो जाते हैं और जो कमा नहीं सकते या उनकी देख रेख करने वाला कोई भी व्यक्ति नहीं होता है, तो ऐसे लोगों की वो बहुत अच्छे से केयर करते हैं। उनको खाना पीना रहना यानी बहुत सारी सुविधाएं उनकी तरफ से दी जाती हैं। तो यदि कोई व्यक्ति चाहे अपने रिटायरमेंट में यानी बुढ़ापे में तो ट्रस्ट और चैरिटी की मदद से भी अपना आगे का जीवन बहुत अच्छे से बिता सकता है। और यदि बात करें अगले ऑप्शन की, तो इसके अलावा जो आपके पास विकल्प है वो ये है कि आप रिटायरमेंट यानी बुढ़ापे में जो ओल्ड एज होम वगैरह होते हैं यानी जो वृद्धाश्रम होते हैं, वहां पर भी जाकर आप अपना बुढ़ापा अच्छे से बिता सकते हैं। और ऐसी जगह पर खासकर बूढ़ों के लिए बहुत अच्छी व्यवस्थाएं की जाती हैं ताकि उन्हें किसी भी तरह की समस्या का सामना ना करना पड़े। तो यदि रिटायरमेंट में यानी बुढ़ापे में कोई व्यक्ति ओल्ड एज होम वगैरह में रहना चाहता है तो वहां पर भी अपना जीवन बहुत अच्छे से बिता सकता है। इसके अलावा यदि बात करें अगले ऑप्शन की, तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन ये भी है कि आप अपने रिश्तेदारों के भरोसे भी अपना आगे का जीवन बिता सकते हैं। यानी यदि कोई व्यक्ति रिटायर हो जाता है यानी बूढ़ा हो जाता है तो वो अपने जो रिश्तेदार होते हैं उनसे मिलना जुलना करके, इधर उधर करके, कुछ दिन इसके वहाँ कुछ दिन उसके वहाँ, इस तरह से भी अपना आगे का जीवन बिता सकता है। तो रिटायरमेंट में यानी बुढ़ापे में अपने रिश्तेदारों की मदद से भी अपना आगे का जीवन बिताया जा सकता है। और यदि बात करें अगले ऑप्शन की, तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन ये भी है कि आप अपने बच्चों पर डिपेंड हो सकते हैं। यानी यदि आपके बच्चे हैं, आपने उनका जीवन भर बहुत अच्छे से ध्यान रखा है और अब वो कमाने लगे हैं, तो अब आप चाहो तो उनके साथ अपना आगे का जीवन गुजार सकते हैं। आपको जब भी पैसों की आवश्यकता पड़े, जब भी आपको किसी भी चीज़ की आवश्यकता पड़े तो आप उनसे मांग सकते हो, आप उनके साथ रह सकते हो। तो देखा जाए तो आप अपने बच्चों पर डिपेंड होकर बहुत अच्छे से अपना आगे का जीवन यानी बुढ़ापा बहुत अच्छे से व्यतीत कर सकते हैं। लेकिन भैया ये जो ऑप्शन मैंने आपको बताया ये किसी भी व्यक्ति को पसंद नहीं आते हैं, लेकिन मजबूरी में जब व्यक्ति बचत नहीं करता, अपने रिटायरमेंट को ध्यान में रखकर पैसा नहीं बचाता है, तो उस व्यक्ति को मजबूरन इन्हीं में से किसी ऑप्शन को चुनना पड़ता है। लेकिन भैया मैं आपको बताना चाहूंगा, आज आपकी उम्र 25 से 30 साल के बीच में आपके पास एक बहुत अच्छा बेनिफिट है। वो बेनिफिट ये है कि आप चाहो तो अपने रिटायरमेंट को यानी बुढ़ापे को आज ही सुरक्षित कर सकते हैं। तो भैया मैं आपको बताना चाहूंगा, रिटायरमेंट यानी बुढ़ापे में एक व्यक्ति के पास एक और ऑप्शन होता है आगे का जीवन बिताने के लिए, वो होता है पेंशन का। यानी जब आपकी उम्र 50-60 साल की हो जाएगी, आप काम करो या ना करो, आपके बच्चे आपके पास हो या ना हो, आप कहीं पर भी हो, उस समय आपको हर महीने पेंशन मिलेगी और वो पेंशन उतनी होगी जितनी आज आप डिसाइड करोगे। यानी यदि आप कहते हो कि 50-60 साल के बाद आपको बीस हज़ार तीस हज़ार महीने की पेंशन मिलना चाहिए तो आप उतनी पेंशन ले सकते हो। और भैया देखा जाए तो ये जो ऑप्शन है बुढ़ापे में पेंशन का, ये बहुत ही शानदार ऑप्शन है और हर व्यक्ति इस ऑप्शन को पसंद करता है। और भैया मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि यदि आज आप ये ऑप्शन ले लेते हैं, इसे चुन लेते हैं, तो आपको भविष्य में जब आप रिटायर हो जाएंगे यानी बूढ़े हो जाएंगे तो उस समय किसी पर भी डिपेंड नहीं होना पड़ेगा। आपके जो भी आगे के खर्चे होंगे उसे आप बहुत ही आसानी से मैनेज कर सकेंगे। आपको कभी भी पैसों के लिए किसी के आगे हाथ फैलाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यहाँ तक कि आपके जो बच्चे होंगे उन्हें भी आप अपने पास से थोड़ा बहुत पैसा दे सकेंगे। यानी यदि उन्हें कभी पैसों की आवश्यकता पड़ी तो वो आपसे मांगेंगे तो आप दे दोगे, ना कि कभी आपको उनसे मांगना पड़ेगा। इसके अलावा बुढ़ापे में जो भी आपके शौक मौज के खर्चे होंगे या मेडिकल वगैरह के खर्चे होंगे उन्हें भी आप बहुत ही आसानी से मैनेज कर सकोगे, क्योंकि आपके पास पेंशन के रूप में एक बहुत अच्छा अमाउंट होगा जिससे कि आपके सभी छोटे व बड़े खर्चे बहुत ही आसानी से मैनेज हो जाएंगे। तो भैया यदि आप अपने बुढ़ापे में एक शानदार जीवन जीना चाहते हैं, हमेशा सर उठा के जीना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि कभी भी आपको किसी के सामने हाथ फैलाने की आवश्यकता ना पड़े, तो भैया इसके लिए आपको आज ही इस ऑप्शन को लेना पड़ेगा ताकि भविष्य में आपको किसी भी तरह की आर्थिक समस्या का सामना ना करना पड़े। तो भैया क्या आप इस ऑप्शन को जानकर अपने रिटायरमेंट को यानी बुढ़ापे को सुरक्षित करना चाहेंगे? अब दोस्तों कौन व्यक्ति होगा जिससे आप इस तरह से बातें करोगे और वो अपने रिटायरमेंट को सुरक्षित करने के लिए आपको हाँ नहीं कहेगा, वो आपको यही कहेगा हाँ बताओ कैसा प्लान है, क्या करना होगा। उसके बाद आप उस व्यक्ति से मीटिंग के लिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और जो भी समय डिसाइड होता है आप उस समय उस व्यक्ति के पास मीटिंग के लिए जाइए और मीटिंग में जा करके सबसे पहले तो आपको फैक्ट फाइंडिंग करना है कि उस व्यक्ति को रिटायरमेंट में कितने पैसों की आवश्यकता होगी, आज वो कितना कमाता है, उसका कितना खर्चा है और आगे की महंगाई को देखते हुए भविष्य में उसका जो भी खर्चा लगेगा, इन सब बातों का ध्यान रखते हुए आपको एक इंश्योरेंस प्लान उसे बताना है, यानी अपना रिटायरमेंट प्लान उसे बताना है। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि यदि आप सारी बातें उसे अच्छे से बता देंगे, उसके बाद यदि आप उसे इंश्योरेंस प्लान उसके रिटायरमेंट को सुरक्षित करने के लिए बताएंगे और यदि आपके द्वारा बताया गया रिटायरमेंट प्लान उस व्यक्ति को बहुत अच्छे से समझ में आ जाता है तो बहुत ही आसानी से आपका रिटायरमेंट प्लान बिक जाएगा, यानी जो आपकी इंश्योरेंस पॉलिसी है बहुत ही आसानी से बिक।